pune में थे AMIT SHAH, तभी JAI SHAH ने किया uddgav thackeray को फोन, क्या है पूरा मामला। चंद दिन पहले महाराष्ट्र के खेड़ में जनसभा को संबोधित करते हुए uddgav thackeray ने बीजेपी और चुनाव आयोग पर जमकर निशाना साधा था। चुनाव चिन्ह और नाम गंवाने के बाद uddgav thackeray पहली बार किसी जनसभा को संबोधित किया था। इस दौरान उन्होंने सीएम एकनाथ शिंदे पर भी निशाना साधा था। ठाकरे ने शिंदे को बाप चुराने वाली टोली कहा था। uddgav thackeray ने कहा कि मैंने पहले ही कहता था कि मैं बाला साहेब का बेटा हूं, तब ये लोग कहते थे कि कितनी बार यह बोलोगे। हालांकि अब यह लोग मेरे पिता का नाम चुरा रहे हैं। uddgav thackeray ने कहा कि AMIT SHAH pune आकर गए हैं और मुझे JAI SHAH का फोन आया है। JAI SHAH ने मुझसे कहा कि उद्धव जी आप यह सब कैसे करेंगे, मैं बहुत परेशान हूँ। मैंने उनको पूछा कि क्या हुआ है, जिस पर JAI SHAH ने कहा कि आपके पिता की फोटो चुराने के बाद अब ये लोग कह रहे हैं कि AMIT SHAH पिता की तरह हैं, क्या ये लोग अब मेरी प्रॉपर्टी भी चुरा लेंगे। इस पर मैंने JAI SHAH से कहा कि घबराइए मत, उनको इस बात की आदत है, आने वाले दिनों में यह लिस्ट और भी लंबी होगी। आज ये पिता समान है, कल वो पिता समान है, कुछ तो शर्म करिए। यह वैचारिक दिवालियापन के लक्षण है। खुद के व्यक्ति में कुछ नहीं था तो दूसरों के पिता चुरा लो। इस वजह से सरदार पटेल ने गुजरात में आर एस एस पर प्रतिबंध लगाया था। इन्होंने पटेल सुभाष चंद्र बोस के बाद अब बाला साहेब का नाम और तस्वीर को चुरा रहे हैं। uddgav thackeray ने मेघालय विधानसभा चुनाव के बाद बीजेपी के एन पी पी के साथ गठबंधन को लेकर तंज कसा था। uddgav thackeray ने कहा कि AMIT SHAH ने मेघालय में कोनराड संगमा पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप किए थे। हालांकि चुनावी नतीजे आते ही बीजेपी में पलटी मार ली। फैसले के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संगमा के साथ गठबंधन और उन्हें समर्थन देने की बात कही। ठाकरे ने पूछा कि ऐसा करते हुए शर्म नहीं आती। pune में आकर AMIT SHAH कहते हैं कि मैंने मुख्यमंत्री बनने के लिए कांग्रेस और एन सी पी के तलवे चाटे, अब मेघालय में आप क्या कर रहे हैं, आपने क्या चाटा।